हाई एवरिवन वेलकम टू ब्रिंग पेजूकेशन एजूकेशन बितिक क्वालिटी एंड दिस इस अवे यूर कौन्स टीचर एंड हीर आयम टू टीच यू लिटल बिट अव मैथेमेटिक्स तो आज हम देखेंगे मैथेमेटिक्स का बहुत ही इंपोर्टें सा टॉपिक ज मतलब on each hundred कोई चीज कितना है वही क्या होती है percentage होती है ठीक है और अगर आप इसको fraction में define करो तो fraction में यह basically है क्या कि 100 में से कितना ठीक है कोई भी चीज 100 में से कितना है वही क्या होता है percentage होता है जैसे कि अगर हम इसको थोड़ा सब fraction से relate करें और जिसकी मदद से हम सारे questions कर तो कैसे करेंगे जैसे कि जब हम छोटे थे या फिर जब मैं छोटा बच्चा था तो होता क्या था कि हमें 4 blocks मिलते थे जिसमें से 3 क्या होते थे sadded होते थे और हमसे यह पूछ लिया जाता था कि बताइए sadded part जो है पूरे का कितना है ठीक है तो हमारा answer क्या होता था 1, 2, 3 is sadded, मतलब 3 sadded है, out of what, 1, 2, 3, 4 blocks, ठीक है, तो 3 by 4 हमारा answer होता था, तो अब इस 3 by 4 को थोड़ा सा हम अच्छे से समझने की कोसिस करेंगे, कि आखिर ये 3 है क्या, और ये 4 है क्या, और इसकी मज़़ा समझ परसेंटेज कैसे relate करेंगे, ये भी हम ध्यान देंगे, ठीक है, तो आप ध्यान से देखना, 4 क्या था, 4 वो चीज थी, जिससे हमने compare region किया था, और 3 क्या था, ये 3 वो चीज है, जो की compare वरी है, जैसे इसमें क्या बोला था, कि sadded part पूरे का कितना है, तो sadded part compare हो रहा था, किससे, पूरे से, तो sadded part कितना था, 1, 2, 3, और पूरा कितना है, 1, 2, 3, 4 blocks, ठीक है, ये छोटी सी चीज दियान देंगे, कि जो चीज compare होती है, वो numerator में रखी जाती है, जिससे compare होती है, वो denominator में रखी जाती है, ठीक है, तो आप ये याद करने के लिए, आप ये लिख सकते हो, कि जो and upon क्या, जिससे, to get a fraction, to get a desired fraction, आप कैसे करोगे, कि जो चीज compare हो रही हो, उसको आप numerator में लिखो, और जिससे compare हो रही हो, उसको आप क्या हां लिखो, denominator में लिखो, ठीक है, इसको आप English में भी कर सकते हो, कि the thing that is going to be compared, is our numerator, the thing with which we are comparing, is our denominator, आप ऐसा कर सकते हो, और अगर आपको ये चीज़ पता है, तो this is going to help you a lot, while solving your percentage basic question, like, जैसे कि, अभी फिलाल आपने ये समझा है, कि out of 4 कितना है, ठीक है, तो out of 100 कितना होगा, ये अगर आपको पता करना हो, तो कैसे, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा हम relate करते हैं, unitary method से, ठीक है, अगर हम ध्यान से देखें, तो हम कह सकते हैं, three part is saided, three part is saided, out of 4, ये कह सकते हैं, कि three part is saided है, चार में से, so, how many, so, how many, will be saided, saided, out of one, ठीक है, तो इसका answer ही क्या आता है, यही fraction आता है, जब आप out of one देखते हो, जैसे क्या बोला था question में, starting में, कि saided part पूरे का कितना है, तो पूरा as a one treat होता है, पूरा as a whole treat होता है, ठीक है, तो how many will be saided out of one, इसका जो answer होगा, वो कितना होगा, 3 by 4, आप यह समझ रहे होगे, कि कोई 4 में से 3 था, तो 1 में से कितना होगा, 3 by 4 होगा, ठीक है, so, अब आते हैं percentage का, percentage होता है, कि 100 में से कितना है, out of 100 कितना है, तो how many will be saided out of 100, इसके लिए आपका answer क्या हो जाएगा, 3 by 4 और into 100, अब यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, यह कहना क्या चाह रहे हैं, और इससे हम relate करना क्या चाह रहे हैं, जैसे कि out of 100 लिखा है, कि how many will be saided out of 100, तो आपने क्या किया, पहले आपने fraction देखा, और उस fraction को 100 से multiply कर दिया, पहले out of 1 लिखा, और उसमें 100 multiply कर दिया, तो out of 1 पता करने के लिए, आपको basically करना क्या है, fraction find out करना है, और वो fraction आप कैसे find out करोगे, with the help of, जो अपन जिस से, इसका मतलब कि अगर in future, आपको basic question करने है, percentage के, या फिर percentage निकालना ही है, कभी भी, तो आपको करना क्या है, एक fraction बताना है, जो कि है क्या, जो अपन क्या, जिस से, और उसमें आपको क्या कर देना है, 100 multiply कर देना है, 100 कर दीजिए, तो आपको desired percentage मिल जाएगा, ठीक है, तो अभी तक आपको यह समझ में आ गया, कि percentage basically आएगा कैसे, जो चीज compare हो, उसको आप numerator में लिखिए, और जिस से compare हो, उसको denominator में लिखिए, और into 100 कर दिए, और आपको यह याद होगा, मतलब बच्पन से ही, स्टार्टिंग से ही, जब कभी आपको percentage पता करना होता था, एक fraction में आप 100 मल्टिप्लाई करते हैं, बढ़ आपको यह नहीं पता था, कि वो fraction आता कैसे था, now you know, कि जो compare हो, उसको numerator में लिखिए, जिस से compare हो, उसको denominator में लिखिए, और इन 200 कर देजे, तो आपको desired percentage मिल जाएगा, अब इसकी मदद से, दो questions करते हैं, छोटे-छोटे, जिससे हम समझ भाएं कि हाँ, यह जो हम लोगों ने याद किया, या फिर हम लोगों ने सीखा, इसके मिदद से हम कैसे answers देंगे, सब्सक्राइब दो person हो, A और B, और उनके age जो हो, 15 years और 20 years हो, ठीक है, तो percentage में question कैसे बन सकता है, अच्छा basic question कैसे बन सकता है, कि B की age, A की age से कितना अधिक है, यह बन सकता है, percentage में कैसे बनेगा, percentage involved होना चाहिए, कि B की age, A की age से कितना percent अधिक है, तो लिख देते हैं question, जैसे कि पहला question आपसे पूछा जाए, B's age is what percent more than that of A's age, B की age, A की age से कितना percent अधिक है, तो अब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, यहाँ पे इस question का answer देने के लिए, आपको यह find out करना है, कि हम fraction तक पहुँचे कैसे, तो उस fraction तक पहुँचने के लिए, सबसे पहले आपको यह सोचना होगा, कि क्या चीज compare हो रही है, तो compare क्या और यह अगर आप ध्यान से देखो, यह percentage का sign खाली हटा दो, तो आप समझोगे कि अगर यह basic question होता, तो अधिक वाला question होता, तक कि कितना अधिक है, तो percentage का sign हटाने के बाद एक question जो बन सकता है, exactly तो नहीं बन रहा है, बट आप feel कर सकते हो, यह question क्या बन सकता है, कि B is what more than A, या B की A, A से कितनी अधिक है, यह बन सकता है, तो वही चीज क्या होता है, compare होता है, ठीक है, तो basically यहाँ पर compare क्या होगा, कि B की A, A की A से कितना अधिक है, तो आप यह ध्यान से रखो, अधिक कितना है, वह है 4, sorry, अधिक कितना है, वह है 5, ठीक है, this is 20, this is 15, तो अधिक कितना है, 5, और किसे अधिक, A की A से, मतलब comparison किसे हो रहा है, A की A से हो रहा है, A की A कितनी है, वह है 15, और अगर आप into 100 कर दो, तो this is going to be your answer, that is 1 by 3, that is 33 whole, 1 by 3%, ठीक है, अच्छा, इस तरह के 4 basic question बनते हैं, और वो अगर आपने 4 basic question कर डाला, तो live, जिंगा लाला, बहुत ही आसान हो जाता है आपके लिए, percentage के basic question करना, या फिर आप आगे relate करके, अच्छा, यहीं तक नहीं है, यसी जो 4 basic question की, मैं जिनकी बात कर रहा हूँ, यह 4 basic question आप अगर कर लोगे, तो आप data interpretation के भी questions करोगे, data interpretation आपने सुना होगा, उसमें क्या होता है कि, मतलब 2, 3, 4 persons होते हैं, या फिर 2 persons हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, 2 school हो सकते हैं, तो उनको compare कर रहा होता है, जैसे 2 school हैं, तो उनमें number of student हैं, तो बोल सकता है कि, school A में, जो number of student है, school B के number of student से, कितना percent अधिक हैं, या कितना percent कम हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पे सीखतो रहे हो, लेकिन आप जो है, इसकी मदद से, data interpretation के भी questions कर सकते हो, तो यहाँ पे, वेलू है 160, B की वेलू है 200, और आप से 4 basic questions पूछा जा सकते हो, जिसके अलाव कुछ नहीं पूछा जा सकता है, अगर 2 variable हों तो, ठीक है, तो वो 4 basic questions क्या पूछा जा सकते हैं, A is what percent less than B, obviously कम है, तो कम ही पूछा जाएगा, दूसरा, B is what percent more than A, B जादा है A से, तो obviously कितना percent जादा है, ये पुछा जाएगा, and A is what percent of B, and B is what percent of A, ये जो दो question है last के, ये कुछ इसी तरह के हैं, जो आपने अभी आपने किया है, कि sadded part पूरे का कितना है, तो अगर मैं question में पूछा हूँ, suppose कि ये A है, ये अगर A होता, और ये पूरा B की value को represent कर रहा होता, तो मैं ऐसा पूछ सकता हूँ, कि A B का कितना percent है, ऐसा पूछ सकता हूँ, तो वही चीज़ है, क्या है, कि ये जो आखरी के दो question है, ये दोनो basically इसी तरह के हैं, ठीक है, और अभी आपने एक question किया था, जिस पे ये best है, और यही चार question आते हैं, ये सीखते हैं, ये कैसे होंगे, और क्या हमें सीखना है, और कैसे on this part हम देखें, और कहें अच्छा तुम हो, अच्छा रूख अच्छा answer, तो देखो, लिखा है, अगर ये percentage ना होता, तो question क्या बनता, A, B से कितना कम है, इसका मतलब क्या है, कि यहाँ पे A, B से कितना कम है, यही compare होने जागा है, इसका मतलब, अच्छा अब कम कैसे आप निकालते हो, कम निकालते हो आप difference से, इसका मतलब, इस particular question के लिए, जो जो की value होगी, वो difference of given two data होगी, ठीक है, दो दो data है, उनका difference होगा, और compare किससे हो रहा है, यह सोचना है आपको, A is what percent less than B, तो किससे B से, ठीक है, या फिर अगर आपको एकदम है, ना समझ में आ रहा हो, यह question English में written हो, तो आप यह समझ रहो कि, यह preposition है ना, ठीक है, तो जो preposition के साथ वाला है, उसी से comparison होता है, यह एकदम simple सा है, अगर इस तरह से assertage लिखा हुवा question मिलता है, तो, ठीक है, otherwise, I hope कि आप समझ पाओगे, बहुत ही basic है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इस particular question में comparison किस से होगा, B से, मतलब जो क्या है, difference of given two values, A और B की value का difference, और जिससे क्या है, B की value, value of B, ठीक है, यह बस ध्यान रखना है, और question बहुत silly है, बहुत ही आसान सो जाएगा, यहाँ पे देखो, अगें यह क्या है, B is what percent more than A, तो अगर percentage नहीं होता, तो basically question क्या होता, कि कितना अधिक है, इसका मतलब यह इस question में भी, जो क्या है, basically difference of given data, और यहाँ पे comfort region किस से है, A से है, that means कि जिस से क्या होगा, value of A, ठीक है, अब इसकी बात करें, तो इसको मैंने relate किया है इससे, ठीक है, तो इससे हम relate करके, answer देने की कोशिस करेंगे, तो अब ध्यान से देखना, this is all sadded part, and this is whole, sadded part is what percent of whole, इस तरह से अगर आप करते हो, इसका मतलब, यह ही हमारा क्या है, जो है, और यह ही हमारा क्या है, जैसे उस question में, sadded part को आप numerator में रखते थे, ठीक है, और जिससे compare करते थे, वो आप कहां रखते थे, denominator में रखते थे, तो that means की, starting वाला, is our numerator, and last order is our denominator, same, इसके साथ भी होगा, B is what percent of A, यानि कि यही चीज compare हो रही है, और किससे compare हो रही है, इससे, ठीक है, ओके, अच्छा, यहां भी आप ध्यान से देख लो, कि preposition के साथ वाला ही क्या है, जिससे वाला answer है, ठीक है, तो अगर यह चीज़ आप समझ गये हो, तो यह 4 question बहुत ही इसली आप answer दे सकते हो, तो पहले का answer आप क्या लिखोगे, कि sir, A is what percent less है, या B is what percent more है, तो जब कभी भी question what percent more या what percent less का हो, कितना percent अधिक या कितना percent कम का हो, तो basically numerator क्या होगा, given values का difference होगा, यह ठीज़ ध्यान रखना, मतलब जो चीज compare हो रही है, difference ही compare हो रही है, तो difference कितना है, वो है 40, ठीक है, question में क्या है, what percent less than B, तो थोड़ा सा और दिमाग लगाओ, अगर question less का है, तो किस से less होगा, जादा वाली value से less होगा, अगर और थोड़ा सा दिमाग लगाते हो, तो इसका मतलब आप सीधे लिख दोगे, कि नीचे जादा वाली value होने चाहिए, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अगर question less का है, तो comparison किस से, कोई चीज कम किस से होती है, अधिक वाले से ही होती है, तो comparison किस से होगा, अधिक वाले से होगा, यानि कि denominator में क्या होगा, 200 होगा, अगर आप ये sense लेके चल रहे हो, और या फिर आपने ये preposition वाला sense लिया, जैसे आप चाहो, तो ये आपका fraction आगया, और into 100, you will solve it, you will get it, this is 1, this is 5, your answer will be 20%, now come to second one, numerator 40 ही होगा, क्यों 40 होगा, क्योंकि again, ये question कितना percent अधिक वाला है, ठीक है, तो numerator 40 किस से compare होगा, A की value, A की value कितनी है, 160, solve out करोगे, into 100 करोगे, और solve out करोगे, तो this will be what, 25%, now come to third question, third question लिखा है, A is what percent of B, इसका सीधा मतलब ये है, कि पूरा का पूरा A compare हो रहा है, किस से, B से, that means कि हमें क्या करना है, पूरा का पूरा A की value, numerator में लिखनी है, और पूरा के पूरे B की value, denominator में लिखनी है, और into आपको कर देना है 100, this will be 4, and this will be 540 से divide करने पे, and the answer will be what, 80%, now come to fourth one, तक कि आप 4 समझ लो, fourth one है क्या, B is what percent of A, इसका मतलब पूरा का पूरा B compare हो रहा है, किस से है, पूरे के पूरे A से, त्यानि कि numerator में, fourth वाले में, numerator कितना हो जाएगा, B की value, क्योंकि B से compare हो रहा था, किस की value से, sorry, wait for a second, मैंने क्या हो ला, B compare हो रहा था, किस से, A की value से, यह ध्यान देना, कि B is what percent of A, इसका मतलब B compare होगा किस से, A से, यानि 160, and into 100, इसको आप solve out करोगे, this will be 5, this will be 4, that is, 125 percent, hope कि आपको यह समझ में आ गया है, ठीक है, और अगर यह समझ में आ गया है, तो हम इसको with the help of ratio कैसे करें, क्योंकि ultimately most of the question आपको ratio की मदद से ही करता है, और इसकी आप ध्यान देजे कि आप ratio में ratio पढ़ोगे, mixture allocation में ratio पढ़ोगे, percentage में ratio पढ़ोगे, profit and loss में ratio पढ़ोगे, मतलब you are going to deal all the chapter with the help of only ratio, इसका मतलब क्या है कि ratio पढ़ डाला तो live जिंगा लाला, तो चलिए अभी यही question, with the help of ratio हम कैसे करें, ध्यान से देखते हैं, अगर मैं इनका ratio ले लूँ, जो values थी इनका ratio ले लूँ, और यहां से क्या सीखने को मिलेगा, यह भी मैं आपको बता दूँ, तो अगर मैं इनका ratio ले लूँ, तो यह क्या होगा, 4 ratio 5, 40 से डिवाइड करोगे, this will be 4 and this will be 5, अब इस question का answer दो, A is what percent less than B, हमें answer यहां से नहीं है, answer यहां से देना है, ठीक है, A is what percent less than B, मतलब comparison क्या हो रहा है, कितना कम या कितना ज़ादा, तो यहां पे जब अपने ratio पता है, तो basically difference of ratio क्या है, इस पर आपको focus करना है, इन दोनों question के लिए, question number 1 और question number 2, दोनों के लिए, जो आपका numerator होगा, basically difference of given ratios होगा, तो difference of given ratio क्या है, one ratio, comparison किस से हो रहा है, less than B है, तो comparison B से है, B का ratio कितना है, 5 और into 100, your answer will be 20%, और यही answer पहले भी आया था, again, दूसरे question को करें, तो कितना अधिक एक ratio, किस से, A से, A की value कितनी है, 4 ratio और into 100, this will be what, 25%, अब यह answer देखो, A is what percent of B, तो मतलब पूरा का पूरा A compare होना, किस से B से, A की value, 4 ratio, B की value, 5 ratio, और into 100, answer will be 80%, ठीक है, now come to the last one, B is what percent of A, तो पूरा का पूरा B compare होगा A से, that is numerator is 5, denominator is 4, और into 100, तो answer will be 125%, ठीक है, अब अगर आप यह चीज़ समझ चुके हो, तो इसकी मदद से, आप बहुत सारे questions कर सकते हो, अब एक छोटी सी बात यह है, कि यहाँ पे आपने सीखा किया, कि पहले value दी हुई थी, उन value को हमने ratio में convert किया, और ratio में convert कर दिया, तो भी answer आपने है, इसका क्या मतलब है, कि value दी हो, चाहे ना दी हो, हमें ratio पता हो, यह 4 basic comparison के questions कर सकते हैं, that means, to answer 4 basic question of percentage, जो कि यहाँ पे है, what is required is, only ratio, मतलब ratio पता हो, अब इसी से related, हम कुछ question करेंगे, ठीक है, तो दीखें, एक basic question लिखा हुआ है, कि A's income is 25% more than, that of B's income होना चाहिए, अगर English की बात करें तो, that of B's income, then B's income is what percent less than that of, आप correct कर लिजएगा, A's income, ओके, इस question को आप कैसे approach करोगे, क्या approach होना चाहिए, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे discuss करते हैं, ठीक है, अगर हम बात करें एकदम basic की, तो आप कैसे करते थे, जब कभी भी percentage होता था, तो आप चीज़ों को solid करते थे, उस data को assume करो, उस data को suppose करो, जिसके suppose करने से दूसरा वाला निकल रहा हो, ठीक है, अगर यह चीज़ आपने सीख ली, तो आप बड़ी easily कर सकते हो, तो आप basic, जब आप करते थे, तो percentage में solid करते थे, तो यहाँ पर आपको यह सोचना है, अगर मैं एकदम basic से जाऊं, एकदम basic से जाऊं, तो मुझे 100 let करना चाहिए, तो 100 किसको let करें, ठीक है, तो देखो लिखा है, A's income is 25% more than that of B's income, इसका मतलब क्या है, अगर B का income पता है, तो उसके 25% अधिक करने से A का income चलाएगा, इसका मतलब हमें let क्या करना चाहिए, B का income let करना चाहिए, तो suppose B का income जो हो 100 हो, तो इसका 25% कितना हो जाएगा, इसका 25% हो जाएगा 25, इसका मतलब A का जो income आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा 125, अब आपको क्या है, A और B दोनो data पता है, आपने जो एजिम किया था, उसके हिसाब से, दोनो data पता हैं, और आपको यह answer देना है, कि B's income is what percent less than that of A's income, तो less कितना है, 25 ही होगा, वो मैं बता चुका हूँ आपको, कि आपको जब कभी percentage में more than, या less than पता करना हो, तो basically उन दो data का difference देखना होता है, तो यहाँ पर दो data हैं क्या, हमारे इसाब से 100 और 125 हैं, तो difference कितना होगा, 25, अब किस से, than A, इसलिए A की value से comparison, यानि कि 125 और 200, यह answer will be 15, that is 20 percent, ठीक है, यह एक तरीका हो गया, question को करने का, लेकिन, अगर आप अभी यह चीज़ सीख लो, कि how to convert, sorry, how to convert percentage in fraction, and then, this fraction in ratio, and then, आपको पता ही है कि ratio की मदद से, हम बड़ी आसाने से basic question करना है, इसका मतलब हमें यह सीखना है, कि कैसे हम percentage को fraction में convert करें, और उस fraction को कैसे हम ratio में convert करें, और उस ratio से कैसे हम answer दें, यह हमें सीखना है, ठीक है, तो थोड़ा सा आप ध्यान देना, ठीक है, कोई भी percentage हो, उसको आप fraction में convert कैसे करते हो, वो value लिखते हो, और upon 100 करते हो, तो यह आप कर सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ों को आपको याद रहना चाहिए, जैसे 25% 1 by 4 होता है, यह याद रहना चाहिए, और अभी हम आगे की classes में discuss करेंगे, कुछ basic fraction जिनके percentage में values कितनी होती है, और कैसे उनको relate करें, कैसे उन्हें याद रखें, यह हम discuss करेंगे, तो देखो, यहाँ पे जो 25% है, इस 25% की value अगर हम fraction में देखें हैं, तो 1 by 4, ठीक है, अब एक चीज़ ध्यान देना है, कि जब कभी भी हम percentage को fraction में convert करेंगे, ठीक है, तो fraction basically numerator upon denominator होगा, तो यह जो denominator होगा, वो उस चीज़ को represent करता है, जो चीज़ बदल रही होती है, या फिर जो चीज़ change हो रही होती है, ठीक है, या कि मतलब क्या है, कि जो original value होती है, वही change होके नहीं आती है, इसका मतलब यह है, कि आपको यह सोचना है, कि denominator is basically आपका original value, जिसको हम change कर सकते हैं, अभी हमने आपको बोला था, कि पता उसका पता करो, जिसके पता कर चलने से, सबका पता असानी से पता चलने से, कहने का मतलब क्या था, कि वो assume करो, जिसके assume कहोने से, दूसरा वाला पता चल रहा हो, ठीक है, तो वही चीज़ आपकी original value होगी, और यह जो numerator होगा, इतने से ही आपको क्या करना है, changes करने है, इतने से आपको original value में, changes करना है, changes का मतलब क्या है, कि अगर percentage increase है, तो आप plus करोगे, percentage decrease है, तो आप minus करोगे, इंक्रीज करोगे मतलब क्या होता, बढ़ाना ना, तो बढ़ा होगे कैसे, जोड़के ही बढ़ा होगे, और decrease के मतलब क्या होता, घटाने तो घटा होगे कैसे, minus करके ही घटा होगे, sorry, कम करना होता, तो कैसे कम करोगे, minus करके करोगे, तो original value में, जो आप change कर लोगे, तो आपको पता चल जाएगी, नई value, तो यह चीज अगर आपने ध्यान दे लिया, कि percentage, basically percentage नहीं है, percentage fraction है, और fraction से हम तीन ratio पता कर सकते हैं, एक original value का, एक change का, और एक नई value का, और अगर आपने यह समझ लिया, तो question बहुत हैज है, ठीक है, तो देखो, इस 25% की बात करें, तो 25% is what, 1 by 4, 1 by 4, अब यह देखो ध्यान से, आपको assume क्या करना था, A, sorry, question देखो, A's income is 25% more than B's income, यानि कि B की value को आप change करोगे, तो A की value आएगी, मतलब यह जो denominator है, यह original है, और original क्या है, B की value है, तो charge है, B की value हो जाएगी, यह change है, यह change है, अब यहाँ question में, यह data दिया है percentage में, वो क्या बोला है, कि A's income is 25% more than, तो more का मतलब plus होएगा, plus होगा, या increase करना होगा, यही आप समझोगे, तो more than that means क्या, plus, तो B में जब यह change करोगे, तो आपको मिलेगा, क्या A की value, जो की होगी क्या 5, यहाँ से, आप आसानी से, A और B का ratio लिखोगे, which will be क्या 5 ratio 4, और आपको, अभी पिछले, मतलब थोड़े से, समय पहले आपने यह देखा था, कि कैसे आप ratio की में ज़रा सिर basic answers दे रहे थे, मतलब ratio पद अगर डाला तो life, जिंगा लाला, अब आप answer दो, question क्या है, question लिखा है कि, B's income is what percent less than that of A's income, तो भाईया, कम या ज़्यादा वाला सवाल, that is difference, तो difference कितना एक ratio, किस से कम है ना, तो ज़्यादा वाले से, that is 5 से, और in 200, तो answer will be 20%, there are other ways to do this question, अगर आप थोड़ा सा और practice कर लो, तो आप सीदेश, fraction को convert करोगे, percentage को convert करोगे, fraction में, this will be what, 1 by 4, और अगर यहाँ मोड लिखाना, तो यही जोड लो, 1 by 5, और in 200, it is your answer, तो आप यह कर तो सकते हो, but it's a bit of confusing चीज, तो थोड़ा सा confusion की वज़े से, आप इसको ignore करो, इस पे focus करो, क्योंकि question हम, चाहे वो profit and loss का हो, चाहे वो percentage का हो, with the help of ratio ही करने वाले हैं, ठीक है?